मेरा भाई विपिन मुझको लखनऊ से दिल्ली कार से लेने आया था। मैं अपने भाई के साथ सड़क के रास्ते लखनऊ जा रही थी। कानपुर में मेरी सहेली सलोनी रहती थी, उससे मिलने को मेरा काफ़ी दिनों से बहुत मन कर रहा था। लखनऊ जाते समय कानपुर जाने के लिए मैंने अपने भाई विपिन से कहा, हालांकि उसका मन कानपुर जाने का नहीं था, लेकिन मेरी इच्छा देखकर वह कानपुर चलने के लिए तैयार हो गया। हम लोग आगरा एक्सप्रेस से कन्नौज उतरकर कानपुर पहुँचे। वह कानपुर के किदवई नगर में रहती थी। मैं अपनी सहेली सलोनी को देखकर बहुत खुश हुई। वैसे मेरी सहेली सलोनी भी मुझे देखकर बहुत खुश हुई थी, लेकिन मुझको उसकी चेहरे पर वह रौनक नहीं दिखी जो पहले दिखा करती थी। मैंने तो अपने सभी बच्चों की शादी कर दी थी, उसने अपनी सिर्फ एक लड़की की शादी की थी। उसकी दूसरी लड़की अच्छी पढ़ी लिखी थी और कानपुर के नवाबगंज में अपना फिजियोथेरेपिस्ट का क्लिनिक खोल रखा था, जो काफ़ी अच्छा चलता था। सलोनी ने मुझे बताया कि उसी की शादी के लिए मैं दस सालों से लड़का देख रही थी, पर उसे कोई लड़का पसंद नहीं आता था। सब में कुछ न कुछ कमी निकाल दिया करती थी। अपनी इस लड़की से तो मैं परेशान हो गई थी। मेरी सहेली सलोनी के दो बेटियां और एक बेटा है। बेटे की नौकरी अभी आठ महीने पहले लगी है। बेटे ने बीटेक किया हुआ था। अब कहीं इतने सालों में ढंग की नौकरी गुड़गांव में मिली है। मेरी सहेली सलोनी बोली, मैं तुम्हें क्या बताऊं, जिस दिन मेरा बेटा गुड़गांव जा रहा था, उस दिन इसने अपने भाई को बताया, तुम अम्मा से कह देना मेरे लिए इतना परेशान न हो। मैंने अपनी शादी बारह साल पहले कोर्ट मैरिज कर ली थी। मुझको अम्मा को बताने की कभी हिम्मत नहीं हुई, अब तुम अम्मा को बता देना। सलोनी ने मुझे बताया, उस दिन तो मेरे बेटे ने हम लोगों को कुछ नहीं बताया, लेकिन गुड़गांव पहुंचकर शाम को बताया, अम्मा, जिस सीमा के लिए तुम इतना परेशान हो रही हो, उसने बारह साल पहले कोर्ट मैरिज कर ली थी। कल जब मैं गुड़गांव आ रहा था, तब उसने मुझे तुम्हें बताने को बोला था। सलोनी बोली, अपने बेटे के मुंह से ये सब सुनते ही हम सबके पैरों के नीचे से जमीन ही खिसक गई कि हमारा बेटा ये सब क्या कह रहा है। रात को सीमा जब अपने क्लिनिक से घर आई तो मैंने और मेरे पति ने उससे पूछा, तुमने इतना बड़ा कदम उठा लिया और हम लोगों को कानों कान किसी को भनक भी नहीं हुई। बताओ, तुम्हारे पेट में दाढ़ी है जो बारह साल तुमने इतनी बड़ी बात हम सबसे छुपा कर रखी।
सलोनी बोली, वो लड़की तो हम सबके ऊपर ही हावी होने लगी। मुझसे कहने लगी, अम्मा, मैंने तुमको बताया तो था कि मैं एक लड़के से प्यार करती हूँ, तुम लोगों ने मेरी बात को कोई तवज्जो नहीं दी। मुझसे तुम लोगों ने कहा कि वो लड़का आवारा है और उसकी जाति भी नीची है। हम लोग ब्राह्मण हैं, मैंने उसी लड़के से शादी की है। मैंने एक घर किराए पर क्लिनिक के पास ले लिया है। उसी घर में मेरे पति, सास ससुर, देवर नंद सब रहते हैं और वो लोग सब नेकदिल हैं। मेरी सहेली बोली, अब मैं क्या कर सकती थी, मैं अपना सिर पकड़कर बैठ गई। मैंने अपनी बेटी से पूछा, तेरा पति क्या करता है? वो बोली, अपना कुछ काम नहीं करता है, बस मेरा क्लिनिक संभालता है। मैंने भी अपनी बेटी से कहा, उसको कमाने की क्या ज़रूरत है, तू कमा तो रही है। बाकी सब तेरे पैसे से मौज उड़ा रहे हैं, इसलिए तुझे अपनाए हुए हैं। तू तो रात में यहाँ अपने घर जाती थी, उनको सिर्फ तेरे पैसों से मतलब है, तुझसे उन लोगों को कोई सरोकार नहीं है। बारह साल में भी तेरी ससुराल वालों ने भी हम लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं समझी। इतना सुनते ही मेरी बेटी हम लोगों से लड़ झगड़ कर उसी समय हम सबको छोड़कर नवाबगंज चली गई। आज आठ महीने हो गए, न तो हम लोगों ने कभी उसको फ़ोन किया और न उसने हम लोगों को कभी याद किया। तब से मैं तिल तिल करके रोज मर रही हूँ और सोचती हूँ कि आजकल के बच्चों को क्या हो गया है। जिन माँ बाप ने अपना पेट काट काट कर इन बच्चों को पढ़ाया लिखाया और उनको उनके पैरों पर खड़ा किया, उन बच्चों ने अपने माँ बाप को ये सिला दिया। एक झटके में अपने माँ बाप को पराया करके चले गए। अब मैं तुमको क्या बताऊं, मेरी तो रात की नींद भी उड़ गई है। मैं तो यही सोचती हूँ कि उसने मुझे बारह साल से धोखे में रखा। मैं अपनी ही जाई को पहचान न पाई। मैं भी अपनी सहेली की बातों को सुनकर सकते में आ गई और अपनी सहेली को दो शब्द सांत्वना के भी न कह पाई। मुझको भी सुनकर इतना धक्का लगा कि आजकल के बच्चे कितने निर्मोही हो गए हैं। किसी तरह से मैं अपनी सहेली सलोनी से मिलकर उसकी बेटी की बातें सुनकर अपने भाई के साथ लखनऊ आ गई। रास्ते में मैं और मेरा भाई एक शब्द भी नहीं बोले, चुपचाप लखनऊ आ गए। लेकिन उसकी बेटी की बातें सुनकर मैं भी पूरी रात करवटें बदलती रही और सोचती रही कि बच्चे कैसे अपने माँ बाप के साथ विश्वासघात करते हैं और माँ बाप अपने बच्चों पर कितना आंख मूंद कर विश्वास करते हैं।
अगर कोई ऐसी वैसी अप्रत्याशित घटना घट जाती है तो आजकल घोर कलयुग चल रहा है कहकर बेचारे माँ बाप तसल्ली कर लेते हैं। इसके सिवाय उनके पास और कोई चारा भी नहीं। अगर आपको ये पोस्ट अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और अपने विचार कमेंट बॉक्स में साझा करें। धन्यवाद।